आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।
92 का जो दंगा हुआ था, मेनली तो हुआ 93 में। ट्रेन में जो हत्याएं हुई या ब्लास्ट हुआ, उसमें सारे लोग हिंदू ही समाज के मारे गए। उद्धव ठाकरे का तो अब करीब करीब जनाधार खत्म हो चुका है। इंडिया गठबंधन का वोट बैंक है, उसी में वो अपना चाह रहे हैं कि मेरा भी एक ये बना रहे।
नमस्कार, मैं हूं तुषार और आप देख रहे हैं saugandh tv. उद्धव ठाकरे का एक बयान आता है और वो कहते हैं कि 2024 में जब राम मंदिर खुलेगा तो उस समय गोधरा जैसा एक हत्याकांड हो सकता है। जिस तरह से गोधरा में दंगे हुए थे 2002 में, उसी तरीके से जब लोग राम मंदिर खुलने पर जाएंगे और भारी मात्रा में जो संख्या होगी वो भारी मात्रा में होगी और उसी समय फिर से एक गोधरा जैसा जो दंगा था वो हो सकता है। अब ये इस बयान के दो नज़रिए हैं, क्या इसके सियासी जो फ़ायदे हैं ये उठाने के लिए ये बयान दिया गया है या फिर ये जो बयान है ये फिर एक वार्निंग है। अब ये लोग कैसे देखते हैं ये हम बातचीत करके जानेंगे और पूछेंगे कि वो क्या समझते हैं। आपको क्या लगता है इस बयान के बाद ये सियासी फ़ायदे उठाने के लिए ये बयान दिया गया है या फिर वो सच में अलर्ट कर रहे हैं?
सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा, 92 का जो दंगा हुआ था, मेनली तो हुआ 93 में। 6 दिसंबर तो एक था कि चूँकि उस दिन बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ इसलिए ऐसा लोग बोलते हैं, लेकिन 93 में उस समय कौन थे? बाला साहब ठाकरे के ही नेतृत्व में बहुत बड़ा नरसंहार हुआ। हमने अपने आंखों से देखा है, मैं उसका प्रत्यक्षदर्शी गवाह हूँ। उसके बाद गोधरा कांड हुआ। गोधरा कांड में जबकि आज पीएम को या अमित शाह जो भी अभियुक्त बनाए गए, सबको क्लीन चिट दे दी गई कि पहले इनके तरफ से तो कोई आक्रमण हुआ ही नहीं था। प्रतिशोध में चूँकि हिंदू स-, जो भी ट्रेन में जो हत्याएं हुई या ब्लास्ट हुआ, सारे ही, हाँ हाँ हाँ, साबरमती में, उसमें सारे लोग हिंदू ही समाज के मारे गए।
साबरमती एक्सप्रेस में जो हुआ,
तो ये हिंदू समाज में आक्रोश था, जिसका परिणाम था वो गोधरा कांड। सरकार के उसमें कोई भूमिका नहीं थी।
लेकिन इसमें ये जोड़ के देखा जाता है कि उसमें जो गुजरात सरकार है उसकी पूरी तौर पे एक विफलता देखी जाती है कि उनके रहते हुए भी जो दो दिन तक जिस तरह से कत्लेआम हुआ है उस चीज़ को लोग नरेंद्र मोदी से जोड़ते हैं कि आखिर उनके रहते हुए भी ऐसी चीज़ कैसे हो गई।
अब देखिए, जब पूरा जनाक्रोश है, सारी पब्लिक माने एक बहुत बड़ा वर्ग समझ लीजिए आप 90% जिनकी संख्या है, वो लोग इसको इस रूप में लेते हैं कि हमारे समाज पर आक्रमण हुआ है, तो 2 दिन में कंट्रोल कर पाना, कोई सरकार ऐसी तो आज़ादी है नहीं कि भाई सीधा गोली चलवा दो।
हैं, उसके लिए भी बाद में ये लोग हल्ला करते कि हिंदू समाज को मरवा दिया। हम्म तो एक जनाक्रोश था जिसके तहत ये हुआ। इसमें सरकार की मेरे ख्याल से कोई भूमिका भी नहीं रही। जो एसआईटी गठित हुई, हालांकि उस समय तो विपक्ष की ही सरकार थी, हैं, उनके ही रिजिम में उन-, उनको क्लीन चिट दिया गया।
क्लीन चिट तो सर उनके सरकार में आने के बाद मिला,
नहीं, सरकार में आने के बाद मिला, लेकिन एसआईटी गठित, हाँ, हाँ, आ गई थी, आ गई थी, लेकिन उन्हीं के समय में एसआईटी तो गठित उन्होंने ही किया।
भाजपा की सरकार आ गई थी ना, एसआईटी गठित उनके समय में हुई थी, बट क्लीन चिट तो बाद में मिला।
हैं, लोग तो वही थे, लोग तो वही थे उन्हीं के, क्योंकि जो भी सरकार रहती है ऐसा माना जाता है कि अपने मतावलंबी लोगों को लोग रखते हैं एसआईटी में, तो उन्होंने रखा, क्लीन चिट मिला उनको। हैं, अब ये जो है उद्धव ठाकरे का बयान इसलिए है, हैं, कि उनका जनाधार जो था हिंदू वर्ग, वो पूरी तरह टूट चुका है, वो बीजेपी के पाले चला गया, अब इंडिया गठबंधन के साथ हैं। तो
नहीं, संजय रावत का इसमें कहना है कि संजय रावत सीधे तौर पे कहते हैं, जो उद्धव ठाकरे की पार्टी से ही आते हैं, जो उद्धव बाला साहेब ठाकरे जो अब यूबीटी बन चुका है, वो कहते हैं कि जो भाजपा की जो राजनीति है धर्म की, वो राजनीति शिवसेना नहीं करती।
हम्म, हम्म,
शिवसेना की राजनीति अब ऐसी नहीं है कि दंगे करवाएं, वो भाजपा को दंगे से जोड़ के वो बात करते
नहीं तो अभी तो बदनाम करने के लिए कुछ भी बोल सकते हैं। उनको तो अभी अगर दूसरे वर्ग को आक्रोशित करना है, अपने फेवर में लेना है, तो कुछ तो ऐसी बयानबाजी करनी पड़ेगी कि भाजपा ही उनका विरोधी है। हैं, इनके हम तो समझते हैं कांग्रेस शासनकाल में जितना दंगा हुआ उसका कुछ भी माने दस प्रतिशत भी बीजेपी के गवर्नमेंट में नहीं हुआ। अब दो चार दंगों को जोड़ के देख लेंगे। अब जैसे ये लोग यहाँ का नूह का उठा रहे हैं, हाँ, नूह में हुआ, लेकिन इस दंगा को हम दंगा नहीं मानते।
हैं। नूह में हुआ, दिल्ली दंगा हुआ,
किसके तरफ से?
मणिपुर में हो रहा है,
हाँ, मणिपुर में हुआ, एक वर्ग विशेष को लेकर के दूसरे वर्ग के विशेष, यह जातीय उन्माद था।
जो भी था सर दंगा तो वहाँ पे भी हो रहा है और आज भी सर कंट्रोल में नहीं है।
हुआ हुआ मानते हैं, बिल्कुल नहीं है, नहीं है, लेकिन सरकार उस पर काम कर रही है, समझे?
लेकिन चार महीने हो गए हैं, भाजपा सरकार वहाँ पे भी है और भाजपा सरकार केंद्र में भी है, बावजूद इसके कोई भी ऐसा एक्शन नहीं लिया गया जिससे ये जो दंगा और जो भी अभी वहाँ पे हो रहा है वो रुक सके।
देखिए, वहाँ तक मुझे जहाँ तक जानकारी है कि जातीय उन्माद है, और जब एक बार लोग भड़क जाते हैं ना तो जल्दी उनको शांत कराने में बड़ा समय लगता है। अब ज़्यादा जानकारी नहीं है वहाँ के विषय में कि सरकार, लेकिन मेरे जहाँ तक ख्याल है कि सरकार उस पर काम कर रही है, समझे कि नहीं। अब कुछ ऐसी होती है राजनीति में मजबूरियाँ, दूसरे लोग रोटी सेक रहे हैं, एक बार को हवा पानी दे रहे हैं, समझे कि नहीं। वो चाहते हैं कि ये उन चौबीस के इलेक्शन तक ये आग लगी रहे ताकि उनको एक मुद्दा मिल जाए, दूसरा कोई कारण है। और दूसरा उद्धव ठाकरे का तो अब करीब करीब जनाधार खत्म हो चुका है।
उद्धव ठाकरे का अब जो महाराष्ट्र में जो उनकी सियासत अब पूरे तौर पर खत्म हो गई आपके हिसाब से?
अब वो जो है, जो हाँ, जो इंडिया गठबंधन का वोट बैंक है, है, उसी में वो अपना चाह रहे हैं कि मेरा भी एक ये बना रहे, बना रहे, ऐसा इसलिए ये बयानबाजी कर रहे हैं। या तो मान लीजिए अगर वहाँ सीट बंटवारे में कोई भी इधर होता है, इधर उधर होती है, पेच फंसती है, कांग्रेस कहती है हमको इतना चाहिए, हमको इतना चाहिए, हमको इतना, चूँकि आपके सारे विधायक, विधायक निकल चुके हैं, उस स्थिति में अगर अलग लड़ने की बात हुई तो ये चाहते हैं अभी से भूमिका बना करके रखो ताकि अगला जो समाज है दूसरा है वो समाज हमारे फेवर में रहे, वो माने कि नहीं ये उद्धव ठाकरे खुल के हमारा साथ दे रहे हैं। इसलिए एक बिल्कुल ये राजनीतिक बयानबाजी है, इसका कोई माने नहीं। आ नहीं तो भाई इसमें तो सबसे आगे वही रहे हैं दोनों भाई, उद्धव उनके पिताजी भी इसी की शुद्ध राजनीति करते रहे हैं। हो सकता है कि अंदर से इन्होंने फील्डिंग सजाई हुई हो कि आते आते मैंने तो पहले बोला था, आगे ये खुद लगाएंगे, बुझाने के लिए बोलेंगे कि बीजेपी से की सरकार है वो बुझाए। मैं तो यही बयानबाजी समझ।
तो जैसा कि आपने देखा, हमने बात की और बातचीत से एक चीज़ तो क्लियर है कि लोगों का कहना है कि उद्धव ठाकरे के इस बयान को ज़्यादा तवज्जो नहीं देनी चाहिए, क्योंकि उनके पिता जो बाला साहेब ठाकरे थे उनकी राजनीति और ज़्यादा जो कट्टर हिंदू की है वो हु-, हुआ करती थी, और उनके भाई जो राज ठाकरे उनकी राजनीति भी कुछ ऐसी ही है, और जो शिवसेना की राजनीति रही है इसी तरीके से रही है। उसके बाद वो जिस तरह से बात कर रहे हैं कि अयोध्या में जो राम मंदिर के खुलने पर इस तरह का जो दंगा हो सकता है, ये सरासर गलत है। और आने वाले वक्त में 2024 में जब ये द्वार खुलेगा अयोध्या में राम मंदिर का, तो वो शांतिपूर्ण होगा और इससे किसी को कोई आपत्ति या फिर किसी को कोई दंगा जैसी चीज़ों का उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। मैं था तुषार, कैमरा पर्सन रोहित के साथ saugandh tv।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।